ही दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ chinese manjha के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। देखिए दोस्तों, मैं आप लोग को बता दूं कि जो chinese manjha है इसकी वजह से यहाँ पे आप कह सकते हैं दिल्ली के अंदर काफ़ी सारी डेथ्स और दोस्तों इंजरीज़ को विटनेस करा गया है। जी हाँ दोस्तों, मांझे से यहाँ पे काफ़ी सारी जो डेथ है इसे नोटिस करा गया है दिल्ली में। आज की वीडियो में हम लोग इनसे रिलेटेड कानून और क्या इनसे खतरा है ये सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि एक इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों, ये समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे जैसे Independence Day आ रहा है दोस्तों, लोग यहाँ पे आप कह सकते हैं पतंग वगैरह उड़ा रहे हैं और वहाँ पे manjha का यूज़ करते हैं। तो बताया जा रहा है कि जो chinese manjha है ये इतना खतरनाक है कि ये जो है आप कह सकते हैं लोगों की जान तक ले रहा है। आज की वीडियो में इस टॉपिक के बारे में ही डिस्कस होने वाला है, एंड तक देखिएगा, काफ़ी मज़ा आएगा। अनअकैडमी की परफॉर्मेंस दोस्तों पिछले दो सालों से हमें काफ़ी बेहतरीन देखने को मिली है। जो टॉपर्स है दोस्तों ये भी हमें अनअकैडमी से बिलोंग होते हुए दिखाई दे रहे हैं। साथ ही दोस्तों 18 अगस्त से नए बैचेस स्टार्ट हैं सभी अपकमिंग ईयर के, तो आप लोग जाके खुद को यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं और इसका बेनिफिट भी ले सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों 19 अगस्त तक आप लोग के लिए ऑफर है, वरना उसके बाद जो है वो प्राइस बढ़ जाएंगे। एक्स्ट्रा यहाँ पे 10% डिस्काउंट लेने के लिए आप लोग जो हमारा कोड है study IAS का उसे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, साथ ही आप लोग को बता दूं कि 22 से लेकर 25 जुलाई तक यहाँ पे अनअकैडमी प्रयास 2022 चलेगा, जो कि एक ऑफलाइन मेंस का मॉक टेस्ट है। यहाँ पे आप लोग खुद को पार्टिसिपेट करवा सकते हैं। एनरोल करने के लिए आप लोग अभी जाइए और खुद को एनरोल कीजिए। जो यहाँ पे टेस्ट सेंटर है दोस्तों वो दिल्ली का है, जयपुर का है और लखनऊ का है। आप लोग बहुत ईजिली यहाँ पे खुद को एनरोल कर पाएंगे। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे बता दूं कि आज 11 बजे होने वाला है आप लोग का UPSC CSE का जीएस कॉम्बैक्ट। यहाँ पे भी जल्दी जाइए और खुद को एनरोल करके इसका बेनिफिट भी ले लीजिए। 0% की ईएमआई भी अवेलेबल है दोस्तों, तो आप लोग इसका बेनिफिट भी जरूर लीजिएगा। और ऐसे ही दोस्तों सीएसई एश्योर है, इसका बेनिफिट लीजिएगा। आप लोग हमारा कोड यूज़ करके इसका बेनिफिट ले सकते हैं। Study IAS code use कीजिए और बेनिफिट लीजिए सीएसई एश्योर का। देखिए दोस्तों, आप लोग के साथ डिस्कस करता हूँ मैं बेसिकली कि जैसे जैसे Independence Day आ रहा है, हर साल मनाया जाता है, तो दिल्ली में यहाँ पे आप कह सकते हैं जो chinese manjha है इसकी वजह से काफ़ी सारी डेथ्स और इंजरीज देखने को मिली है। हर साल दोस्तों जैसे जैसे Independence Day आ रहा होता है दिल्ली के अंदर ये सब कुछ कुछ हैपन जो है चीज़ें होने लगती हैं। यहाँ बताया गया है इस साल एटलीस्ट 3 यहाँ पे motorcyclist हैं जिनकी डेथ हो गई है, क्योंकि आपको बता दूं कि उनके थ्रोट की तरफ यहाँ पे manjha आ गया और उसने काट दिया। ओके, अब आप लोग मान सकते हैं कि जब किसी के गले के पास आ जाए तो वो और दिक्कत आई। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कहीं ना कहीं बोला गया है कि जो बाइक का चक्का होता है उसके अंदर भी जो manjha है ये कहीं ना कहीं टैंगल हो जाता है, तो उसकी वजह से भी दिक्कत आई है और वहाँ से भी डेथ हुई है। एक दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे केसेस हैं जहाँ पे इंजरी हुई है, क्योंकि जो काइट की स्ट्रिंग होती है ये कहीं ना कहीं नेक को कट कर देती है, उसकी वजह से भी इंजरी हुई है। ओके, आप देखिए दोस्तों, आप लोग को बता दूं कि इसके साथ साथ यहाँ पे कई सारे केसेस ऐसे देखे हैं कि इतनी बुरी इंजरी हुई है वहाँ पे कि लोगों को तुरंत हॉस्पिटल लेके जाना पड़ा, नहीं तो फिर उनकी भी डेथ हो जाती। तो इस तरीके से जो यहाँ पे केसेस हैं ये हमें देखने को मिल रहे हैं।
अब chinese manjha ही क्यों बोला गया है? देखिए मैं बता दूं कि जो chinese manjha होता है ये ग्लास कोटेड सिंथेटिक स्ट्रिंग का बना रहता है और हम लोग जो पतंग उड़ाते हैं वो इसकी मदद से उड़ाते हैं। ये दोस्तों मोनो फिलामेंट फिशिंग लाइन से बना है। ओके, अब इसको बता दूं कि जिस तरीके से आप कह सकते हैं जब मछली पकड़ते हैं तो उसमें जो चीज़ें यूज़ होती हैं वैसा ही कुछ यहाँ पे पता लगता है। देखिए यहाँ बता दूं कि इससे पहले आप कह सकते हैं नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के द्वारा यहाँ पे पुलिस को भी दिया गया था कि जो दिल्ली गवर्नमेंट है और यहाँ पे काफ़ी सारे जो एक्टिविस्ट हैं वो सब बोलते हैं कि जो मोनोफिलामेंट है दोस्तों ये काफ़ी डेडली है और ये आप कह सकते हैं इतना मुश्किल है इसे तोड़ना कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो आपको बता दूं कि ये मेल्टिंग और मिक्सिंग पॉलीमर के साथ बनती हैं और ये जो आप कह सकते हैं स्ट्रिंग है दोस्तों इसके ऊपर ग्लास जो है वो भी कोटेड रहता है। ओके, स्ट्रेच दोस्तों टाइट रहती हैं तो मोनोफिलामेंट जो स्ट्रिंग है दोस्तों इसकी एबिलिटी रहती है कि ये किसी ह्यूमन को इंजरी दे सके, एनिमल को इंजरी दे सके। मैं बता दूं आप लोग को काफ़ी सारी एप्लीकेशन फील्ड हुई थी, एनजीटी ने स्टेट भी करा कुछ यहाँ पे सैंपल स्ट्रिंग को लेके कि बोला उन्होंने कि मोर देन 19,000 यहाँ पे एब्रेशंस आए हैं ब्रेक और यहाँ पे डेडली नायलॉन को लेके जो कि ब्रेक नहीं होते हैं और उसकी वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर कह सकते हैं कि शोल्डर वगैरह इनको भी दिक्कत होती है। अब यहाँ पे आप कह सकते हैं chinese manjha के बारे कहाँ से आती है या फिर किस तरीके से पता लगता है। देखिए दोस्तों जो नाम है आप कह सकते हैं वो मिसलीड करा गया है क्योंकि ये सब कुछ आप कह सकते हैं इंपोर्ट नहीं होता है चाइना से, पर दोस्तों ये डोमेस्टिकली ही बनाया जाता है। अब तक आपको लग रहा होगा कि chinese manjha है तो चाइना से आ रहा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इस चीज़ को क्लियर कर देता हूँ कि ये chinese manjha नहीं है। जो स्ट्रिंग है दोस्तों आपको बता दूं कि ये आप कह सकते हैं जो यूपी का बरेली वाला पार्ट हो गया, मध्य प्रदेश के कुछ पार्ट्स हो गए, वहाँ पर आप कह सकते हैं ऑनलाइन भी सोल्ड करी जा रही हैं। जो manjha है दोस्तों जो कि बरेली से आता है उसे कंसीडर किया जाता है as the best in the country मांझे के तौर पे, और वो एक हाई क्वालिटी कॉटन थ्रेड का होता है, कोटेड रहती है उस पर कहीं ना कहीं दोस्तों ग्लू, राइस फ्लोर हो गया उसका वो, और काफ़ी सारे और भी मटेरियल जो कि शार्प होते हैं उसे बहुत शार्प बनाना पड़ता है। अब मैं बता दूं आप लोग को, पर ये इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इनफ नहीं रहता कि ये किसी एनिमल को, किसी ह्यूमन को इंजरी दे सके। कुछ यहाँ पे मैन्युफैक्चरर्स हैं दोस्तों जो कि यहाँ पे आप कह सकते हैं यूज़ करते हैं पावर्ड ग्लास को, मतलब पाउडर्ड ग्लास को दोस्तों, उनको कोट किया जाता है इसके ऊपर, स्ट्रिंग के ऊपर, तब जाके इनको हार्ड बनाया जाता है। मेन रीज़न दोस्तों ये है पॉपुलैरिटी ऑफ चाइना manjha का, क्योंकि इसकी कॉस्ट की वजह से। जो थर्ड यहाँ पे कह सकते हैं कॉस्ट आई है कॉटन manjha की, वो काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं स्ट्रॉन्गर रहती है और इसी वजह से हमें ये चीज़ें भी देखने को मिलती हैं। ओके, अब जो कॉटन manjha होता है दोस्तों ये थोड़ा महंगा होता है, तो इसीलिए आप कह सकते हैं चीप मटेरियल हम लोग मानते हैं ना कि जैसे Chinese मटेरियल हो गया क्योंकि सस्ता मिल रहा है, तो सस्ते होने की वजह से हम उसे chinese manjha कह देते हैं। बट इन रियलिटी दोस्तों ऐसा हो रहा है कि वो भारत में ही आप कह सकते हैं बन रहा है। अब आखिर यहाँ पे क्या लीगल पोजीशंस है chinese manjha की? देखिए 2016 में दो बच्चे थे जिनकी मृत्यु हो गई थी। ओके, अब सिमिलर इंसिडेंट हुआ था उनका भी Independence Day के दौरान। मैं बता दूं कि सन रूफ पे वो यहाँ पे कह सकते हैं पतंग उड़ा रहे थे अपनी, आप कह सकते हैं फैमिली कार में से आप कैसे जा रहे होंगे बेसिकली आप कह सकते हैं। वहाँ पे क्या हुआ कि उनके थ्रोट के पास जो काइट है उसकी स्ट्रिंग आ गया और उसकी वजह से उनकी मौत हो गई। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिल्ली गवर्नमेंट ने भी पास करा एक नोटिफिकेशन और बैन करा ग्लास कोटेड manjha को। 2017 के अंदर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला पेटिशनर को कि वो जाएं एन-, एनजीटी तक और ऑर्डर करा कि वो कंप्लीट बैन ला सकें manjha पे, जो कि नायलॉन या फिर किसी सिंथेटिक मटेरियल से बनते हैं उन पर।
जो बैन है दोस्तों इसे काफ़ी टफ करा गया इम्पोज करने में, और यहाँ पे जो एनफोर्समेंट टीम थी उसने यहाँ पे बात करी एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट से, उनको यहाँ पे हैंडफुल मेंबर्स को लेते हुए, और ट्रेडर्स यूजुअली यहाँ पे मैनेज कर पाते हैं स्लिप को थ्रू यहाँ पे, और वो सेल करते हैं बैंड काइट स्ट्रिंग को। ओके, ये सब हमें पता लगता है। लीगल पोजीशन ये है दोस्तों कि इसे बैन करा गया, लेकिन तब भी उसके बावजूद यहाँ पे लोग खरीदने वाले हैं तो ये चीज़ें खरीदी जाती हैं। हमें आप कह सकते हैं उन पर भरोसा नहीं रखना है कि आखिर सरकार तो करेगी अपनी तरफ से, वो कर रही है, लेकिन अगर हम आप कह सकते हैं उन्हें उत्साहित करते हैं, उन्हें हम खरीदते हैं, तो बेसिकली हम ही बोल रहे हैं उन्हें बनाने के लिए। अगर हम ही नहीं खरीदेंगे तो फिर बनेगा कैसे? ओके, किस मायने में बनेगा? जिस तरीके से आप लोग को पता होगा जब यहाँ पे चाइना बायकॉट होने वाला था तो हमने ऐसा थोड़ा ना करा था कि हम Chinese फैक्ट्री बंद करवा रहे थे, हमने अपना यूज़ करना बंद कर दिया था बेसिकली। तो ये चीज़ें पता लगी थी। कुछ ऐसा ही हमें यहाँ पे भी इस्तेमाल करना पड़ेगा, शायद उससे कुछ अच्छा हमें जो रिजल्ट है ये देखने को मिल सकता है। अब देखिए दोस्तों, इससे पहले भी यहाँ पे महीने में मैं बता दूं कि काफ़ी सारी हियरिंग आई थी, पिटिशंस आई थी, जो कि कंप्लीट बैन को लेके बात करते हैं फ्लाइंग पर, किसी भी तरीके की जो यहाँ पे सेल है काइट्स की, इन सभी को, मतलब कि उनका ये मतलब था कि पतंग उड़ाना ही बंद कर दो, बिल्कुल ही बंद कर दो। यहाँ पर उन्होंने बोला कि there is already a ban by the government of NCT of Delhi. उन्होंने बोला, उन्होंने एक नोटिफिकेशन भी इशू करा है कि जो Chinese manjha है उसे बैन करा जाएगा, और देयर आर 255 केसेस आप कह सकते हैं 2017 से आगे बने हैं, तो उनके बाद यहाँ पे बैन कर दिया गया पहले से। अगस्त 5 को दोस्तों जो दिल्ली हाई कोर्ट है इसने रिफ्यूज़ करा कि वो पास करेगा कोई भी ऐसा direction for total ban on kite flying in the national capital. आप कह सकते हैं इंस्टीड दोस्तों उन्होंने बोला कि दिल्ली पुलिस इंश्योर करेगी कि कोई भी अगर यहाँ पे कह सकते हैं कंप्लेन आती है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल से कि ऑर्डर करा गया हो यहाँ पे बैनिंग Chinese सिंथेटिक manjha, तो उसको वो संभाले। इन बातों को यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट ने भी बताया है। आई होप दोस्तों कि आपको पता लगा होगा कि कैसे ये जो Chinese manjha है ये दिक्कत दे रहा है और कैसे ये लोगों को यहाँ पे मुसीबत में भी डाल रहा है। अगर अभी कोई आपका डाउट है तो इसको क्लियर करने के लिए आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए have a nice day and take care.